Hello students, welcome to mpoly. So बच्चों कैसे हैं आप सब? आइए स्टार्ट करते हैं आपका लेक्चर नंबर 7, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं RAC का चैप्टर नंबर 3। ये चैप्टर आपका कंप्लीट रहेगा इसी लेक्चर में। तो refrigerant आपका ये चैप्टर है, चैप्टर नंबर 3। बेसिकली ये चैप्टर जो लेक्चर है मैं ये दूसरी बार शूट कर रहा हूँ, एक बार डिलीट हो चुका है बनाने के बाद। काफ़ी अच्छा लेक्चर बनाया था लेकिन वो डिलीट हो गया, मेरी ही आ, कुछ आ, उसमें गलती रही, तो कोई बात नहीं, अब हम फिर से स्टार्ट करते हैं। तो ये इस कंप्लीट लेक्चर में आपका ये कंप्लीट लेक्चर हम लोग कवर करेंगे। इसमें सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं refrigerant. पूरा चैप्टर जो है वो refrigerant के ऊपर है कि refrigerant क्या होते हैं। तो refrigerant बेसिकली क्या करता है, सिस्टम के अंदर से हीट को एब्जॉर्ब करता है और बाहर सिस्टम के बाहर, refrigerant सिस्टम के बाहर उस हीट को फेंक देता है। ठीक है, तो सिस्टम से हीट को एब्जॉर्ब करता है और बाहर उसको क्या करता है, कंडेंस कर देता है। ठीक है, वो कौन करता है, रेफ्रिजरेशन, refrigerant करता है बच्चों। ठीक है, अब देखिए इसकी पहले छोटी सी डेफिनेशन है वो पढ़ेंगे। तो refrigerant क्या करता है, refrigerant is defined as the substance that absorb heat through expansion and vaporization. तो एक एक लाइन को समझेंगे, एक एक लाइन को इसकी समझना है आपको और तब आपको आगे बढ़ना है। तो refrigerant क्या कर रहा है, system defined as a system जो एब्जॉर्ब कर रहा है हीट को, कि, किसके थ्रू, एक्सपेंशन के और वेपराइजेशन के थ्रू। अगर आपने इसके पहले के छह लेक्चर देखे हुए हैं तो आपको ये भी पता होगा एक्सपेंशन क्या होता है, आपको ये भी पता होगा वेपराइजेशन क्या होता है, आपको ये भी पता होगा कंडेंसेशन क्या होता है, कंप्रेशन क्या होता है, ये सब आपको पता होगा, मुझे एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है फिर से। ठीक है, तो ये क्या कर रहा है, हीट को एब्जॉर्ब कर रहा है एक्सपेंशन और वेपराइजेशन के थ्रू और कंडेंस कर दे रहा है रेफ्रिजरेशन सिस्टम में। कौन, refrigerant. ठीक है, तो refrigerant का मतलब ही क्या होता है, ठंडा करना। आप पढ़ेंगे इसका, सर्च करेंगे तो इसका मतलब आएगा ठंडा करना। ठीक है, तो refrigerant एक्सट्रैक्ट करता है heat from low temperature and flow कर देता है किसमें, हाई टेम्परेचर में। जैसे कि आप एक कमरे में बैठे हुए हैं एसी चला के, तो उस कमरे के अंदर क्या होगा, ठंडा होगा, बाहर गर्म होगा। तो उसमें क्या इस्तेमाल हो रहा है, refrigerant इस्तेमाल हो रहा है। जो मशीन उसमें लगी हुई है जिसको आप बोलते हैं एसी, Air conditioning, उसके उसके अंदर क्या चल रहा है, refrigerant चल रहा है। फ्रिज जिसमें आप खाना रखते हैं, अपना खाना ठंडा रहता है, बाहर गर्मी रहती है, तो एसी जो फ्रिज जो काम कर रहा है, जो ठंडा कर रहा है, किसकी हेल्प से कर रहा है, refrigerant की हेल्प से कर रहा है। ठीक है, अगर refrigerant आप फ्रिज के अंदर से निकाल देंगे तो फ्रिज ठंडा नहीं करेगा। अब हमारे जो refrigerant होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं प्राइमरी refrigerant और एक होते हैं secondary refrigerant. Primary secondary, primary secondary, दो प्रकार के refrigerant आपके होते हैं। ठीक है, पहले refrigerant होते हैं प्राइमरी refrigerant, दूसरे होते हैं secondary refrigerant. Primary refrigerant directly contact में आते हैं सिस्टम के। ठीक है, डायरेक्टली जो सीधा हीट को उठा रहा है, सीधा हीट को उठा रहा है, ठीक है, डायरेक्टली कांटेक्ट में है, तो जो डायरेक्ट कांटेक्ट में रहता है डायरेक्ट कांटेक्ट में, वो कौन सा refrigerant होता है? वो होता है प्राइमरी refrigerant, प्राइमरी refrigerant, ठीक है। और जो इनडायरेक्ट कांटेक्ट में होता है, यानी कि डायरेक्टली कांटेक्ट में नहीं होता, इनडायरेक्ट कांटेक्ट में होगा, वो होगा सेकेंडरी refrigerant, वो होगा सेकेंडरी refrigerant. प्राइमरी refrigerant क्या करता है? डायरेक्टली कांटेक्ट में होता है सिस्टम के, ठीक है। लेकिन सेकेंडरी जो refrigerant होता है वो पहले ठंडा किया जाता है प्राइमरी refrigerant के थ्रू, उसके बाद उसको इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो डायरेक्ट कांटेक्ट में कौन है? प्राइमरी refrigerant है। इनडायरेक्ट कांटेक्ट में कौन है? सेकेंडरी refrigerant है। सेकेंडरी refrigerant को पहले प्राइमरी refrigerant ठंडा करेगा, फिर उसका इस्तेमाल होगा। अब प्राइमरी refrigerant किस किस में इस्तेमाल किया जाता है? जैसे फ्रिज, एसी मैंने बताया। सेकेंडरी refrigerant कौन से refrigerant होते हैं? जैसे हवा, पानी, ये सब सेकेंडरी refrigerant की कैटेगरी में आते हैं। अब आगे हम देखेंगे कि इनकी डेफिनेशंस क्या है। तो प्राइमरी refrigerant बोलता है दीज आर दोज मटेरियल्स, वो मटेरियल होते हैं जो डायरेक्टली पार्टिसिपेट करते हैं किसमें? रेफ्रिजरेशन सिस्टम में। जैसे आपने जो है फ्रिज लिया, फ्रिज के पीछे पाइप्स लगी होती हैं बहुत सारी, उसमें डायरेक्टली गैस जो है वो आपकी मूव करती है, डायरेक्टली गैस उसमें मूव कर रही है, हीट को निकाल रही है और बाहर छोड़ रही है। पूरा सिस्टम लगा हुआ है, पूरा सिस्टम मैंने आपको समझाया है वो लास्ट लेक्चर्स में। तो वो कौन से refrigerant उसमें उसमें इस्तेमाल हो रहे हैं? उसमें प्राइमरी refrigerant इस्तेमाल हो रहे हैं। दूसरा होता है सेकेंडरी refrigerant. तो these are those refrigerant which are cooled by primary refrigerant and then used for cooling process. तो ये कौन से refrigerant होते हैं जो ठंडे किए जाते हैं प्राइमरी refrigerant की हेल्प से, मदद से, और फिर उनको यूज किया जाता है कूलिंग प्रोसेस में। उनको कौन से refrigerant बोलते हैं? उनको सेकेंडरी refrigerant बोलते हैं बच्चों, ठीक है। नेक्स्ट, अब देखो जो हमारा प्राइमरी refrigerant है इसको पांच हिस्सों में क्लासिफाई किया गया है। किसमें? पांच हिस्सों में। halocarbon, halocarbon, hydrocarbon, ठीक है, halocarbon, hydrocarbon दो तो मेन हो गए, मिलते मिलते हो गए एकदम। दूसरा हो गया aziotroph, इनऑर्गेनिक, अनसेचुरेटेड, ठीक है। तो ये पांच प्रकार, पांच क्लासिफ, पांच पार्ट्स में क्लासिफाई किया जाता है किसको? प्राइमरी refrigerant को। Halocarbon refrigerant, azeotrope refrigerant, inorganic refrigerant, hydrocarbon refrigerant और अनसेचुरेटेड ऑर्गेनिक refrigerant. ये पांचों टाइप्स आपको याद होने चाहिए। एग्जाम में डायरेक्टली पूछ लेता है कि पांच वो नाम बताइए जिसमें प्राइमरी refrigerant को क्लासिफाई किया जाता है, तो यही वो पांचों नाम है। अब एक एक करके इनके बारे में पढ़ेंगे और आगे बढ़ेंगे। पहले हम पढ़ेंगे halocarbon के बारे में, ठीक है। halocarbon, अब ये वो वाला कार्बन नहीं है हेलो हेलो वाला कार्बन नहीं है, इसका नाम halocarbon है, ठीक है। इसको डेवलप किया गया था 1928 में, ठीक है, 1928 में इसको बनाया गया। मैं एक मिनट में रफ करने का डस्टर कहाँ है, ये रहा, ठीक है। अब देखो थोड़ा सा इसको मैं लिखवाऊंगा इसके बारे में कुछ, वो लिखते भी चलना, जो पॉइंट्स मैं लिखवा रहा हूं वो लिखने भी हैं। और ये जो पीडीएफ है ये आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, लेक्चर को लाइक नहीं किया है कर दीजिए, ठीक है। शेयर करते रहा करिए, अपने और भी बैचमेट से, स्टूडेंट से शेयर करें ताकि वो भी फ्री में अपना कंप्लीट कोर्स पढ़ पाएँ, ठीक है। अब इसका जो ट्रेड नेम होता है, ट्रेड नेम का ट्रेड नेम जो होता है halocarbon का वो होता है फ्रीऑन। क्या होता है? फ्रीऑन। फ्रीऑन इसका ट्रेड नेम है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। ये क्वेश्चन पूछ लेता है एक नंबर में कि halocarbon का ट्रेड नेम क्या होता है, तो halocarbon का ट्रेड नेम होता है फ्रीऑन, ये आपको याद रखना है, एफ आर ई ओ एन, ठीक है। इसको डेवलप किया गया 1928 में, यानी कि 1928 में इसको डेवलप किया गया। किसने किया? चार्ल्स कैटनिंग और डॉक्टर थॉमस मिघे ने इसको ढूंढा। ये क्या है बेसिकली, ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा आपसे, लेकिन आपको पता होना जरूरी है। इस ग्रुप के refrigerant क्या होते हैं, इसमें तीन हेलोजन्स और ब्रोमाइन पाए जाते हैं, ठीक है। इस ग्रुप में लगभग बयालीस refrigerant पाए जाते हैं। कितने? बयालीस refrigerant पाए जाते हैं, जिसमें से कुछ इंपॉर्टेंट रेफ्रिजरेंट्स आपकी बुक में दिए गए हैं, वो हम देख लेंगे। देखिए इनमें से तेरह आपकी बुक में दिए गए हैं, एक टेबल बना करके दी गई है जिसमें एक साइड सीरियल नंबर लिखा हुआ है, फिर refrigerant नंबर लिखे हुए हैं, फिर केमिकल नेम लिखा हुआ है और उसके बाद केमिकल फॉर्मूला लिखा हुआ है। तो refrigerant नंबर हमें दिए गए हैं आर ग्यारह, आर बारह, तेरह, चौदह, इक्कीस, बाईस, तेईस, इक्कीस, बाईस, तीस, चालीस, सौ, एक सौ तेरह, एक सौ चौदह, एक सौ पंद्रह और एक सौ बावन। अगर ये क्लियरली नजर ना आ रहा हो तो परेशान मत होना, ये पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पे भेज दूंगा, वहां से डाउनलोड कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट कौन से मैं वो भी बताने वाला हूं। अब देखो आर इलेवन को बोलते हैं टाई, ट्राइक्लोरोमोनोफ्लोरोमीथेन, इसका फॉर्मूला होता है C C L three F. R twelve होता है dichloro dimethane C C L two F two. R thirteen होता है monochloro trifluoromethane C C L F three. R fourteen होता है carbon tetrafluoride C F four. R twenty one होता है dichloro monofluoromethane C H C L two F. R twenty two होता है monochloro difluoromethane C H C L F two. R thirty होता है methylene chloride C H two C L two. तो ये तो आप पढ़ भी सकते हैं। इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट कौन से हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट इसमें होता है R eleven, R twelve, R fourteen, R twenty two, R एक सौ चौदह। तो ये जो हैं ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, ये तो आपको किसी कीमत पे छोड़कर नहीं जाना है, ये तो पढ़कर ही जाना है आपको, ठीक है। ये चार पांच मैंने जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बताए हैं। आर इलेवन, आर ट्वेल्व, बुक में, बुक आपके पास हो तो टिक लगा लेना, अदरवाइज इसमें टिक लगा लेना जब ये निकलवा लोगे, ठीक है। तो आर ग्यारह, बारह, चौदह, बाईस और एक सौ चौदह ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इनके केमिकल नेम भी, इनके केमिकल के जो नाम होते हैं वो, और इनके केमिकल फॉर्मूला, इनके जो फॉर्मूलाज हैं वो आपको याद करने हैं। इस चैप्टर में आपका याद करने का काम बहुत है। RAC जो है वो हार्ड नहीं है, RAC को याद बहुत करना पड़ता है, ठीक है, रटना बहुत पड़ता है, इसलिए इसीलिए बच्चों को ये हार्ड लगती है। और पता है ये जो वर्ड्स है ना, ये, ये इसमें तो कुछ भी नहीं है, डॉक्टरी लाइन में ये बहुत खतरनाक तरीके से दिए रहते हैं, ठीक है। अगर ये ना होते ना डॉक्टरी में, आज मैं डॉक्टर होता, सच में। मैंने डॉक्टरी नहीं ली, मैथ्स ले लिया था अपन लोगों ने, इसीलिए कि भैया अपने से ये याद नहीं होने वाले, ठीक है। लेकिन इंजीनियरिंग में भी इन्होंने साथ नहीं छोड़ा, जब बीटेक किया तो बीटेक में तो और इससे ज़्यादा डीप होता है, ठीक है, सब्जेक्ट्स यही हैं सब। अब aziotropes की जब मैं बात करता हूं, नेक्स्ट आ जाता है हमारा aziotroph. तो aziotroph क्या होता है, बेसिकली मिक्सचर होता है दो सब्सटेंस का, ठीक है, दो सब्सटेंस का मिक्सचर होता है और इसके, इसे जो है हम लोग सेपरेट नहीं कर सकते कंपोनेंट्स में, ठीक है। इसको पढ़ो एक बार। सबसे पहले the refrigerant in this group is a mixture of various material. तो मिक्सचर ऑफ वेरियस मटेरियल का बना होता है ये refrigerant. वो क्या होता है, aziotroph होता है। ये मटेरियल ब्रेक नहीं होते डिस्टिलेशन से, डिस्टिलेशन एक प्रोसेस होती है, ठीक है, उससे भी ये ब्रेक नहीं हो सकते हैं। The refrigerant in this group show fixed thermodynamic property and this property does not change with temperature and pressure. तो ये इस तरह के जो refrigerant होते हैं इनकी फिक्स थर्मोडायनेमिक प्रॉपर्टी है और ये टेम्परेचर और प्रेशर से चेंज नहीं होते हैं, ठीक है। अब देखो इसका, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट है जो बुक में आपके दिए गए हैं, वो चार दिए गए हैं, आर पाँच सौ, आर पाँच सौ दो, आर पाँच सौ तीन, आर पाँच सौ चार। और मिक्सचर भी बताया गया है कि इसमें कितना मिक्सचर है आर बारह का, इसमें एक सौ बावन का, इसमें बाईस का, इसमें एक सौ पंद्रह का। इसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो दो होते हैं, पाँच सौ दो और पाँच सौ चार। पाँच सौ दो और पाँच सौ चार ये एग्जाम में पूछ लेता है। तो पाँच सौ दो में बोल रहा है कि इसमें आर बाईस जो है वो अड़तालीस पॉइंट आठ परसेंट है और आर एक सौ पंद्रह इक्यावन पॉइंट दो परसेंट है, ठीक है। आर पाँच सौ चार में बोल रहा है कि इसमें आर बत्तीस अड़तालीस पॉइंट दो परसेंट है और आर एक सौ पंद्रह इसमें इक्यावन पॉइंट आठ परसेंट है, ठीक है। ये इनके जो है नंबर्स दे दिए हैं, अदरवाइज इनके केमिकल नेम भी है, केमिकल फॉर्मूलाज भी हैं। आप इतना लिख देंगे आपका काम हो जाएगा। अब इसमें केमिकल फॉर्मूला क्या है इनके वो भी आप याद करके जाएंगे और फिर जो है उसको एग्जाम में same as it is decode करके आएंगे। उसके बाद आते हैं इनऑर्गेनिक refrigerants. इनऑर्गेनिक refrigerants कौन से refrigerants होते हैं? इनका इस्तेमाल बेसिकली halocarbon से पहले किया जाता था, लेकिन अब भी ये इस्तेमाल किए जाते हैं। इनकी थर्मोडायनेमिक प्रॉपर्टी काफ़ी अच्छी होती है, इनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज काफ़ी अच्छी होती हैं। उसमें से कुछ आपकी बुक में दिए गए हैं, कौन से हैं जल्दी से देखेंगे एकदम। तो आर एक सात सौ सत्रह, आर सात सौ अट्ठारह, सात सौ उनतीस, सात सौ चवालीस, सात सौ चौंसठ, ठीक है। ये तो आपको लगभग देख लेना सारे ही, गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, ठीक है। लेकिन 717 और 744 और 764 ये तीन इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम में पूछ लेता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है 717 ammonia. Ammonia एग्जाम में आता ही आता है, ammonia नहीं छोड़ करके जाना है। तो 717 ammonia, इसका फॉर्मूला होता है NH3, ठीक है। ammonia का फॉर्मूला क्या होता है? NH3, यह आपको छोड़ करके नहीं जाना है बिल्कुल भी, ठीक है। 744 होता है कार्बन डाइऑक्साइड CO2, ठीक है, और 764 होता है सल्फर डाइऑक्साइड SO2, ठीक है। तो ये आपको कुछ इनऑर्गेनिक refrigerants हैं जो आपको पढ़ के ही जाने हैं। अब हम आगे देखेंगे हाइड्रोकार्बन्स। तो आइए देखते हैं हाइड्रोकार्बन्स जल्दी से, ठीक है। तो हाइड्रोकार्बन्स क्या है? ये वो refrigerants हैं जिनका इस्तेमाल इंडस्ट्रीज में और कमर्शियली इनका बहुत इस्तेमाल किया जाता है। हाइड्रोकार्बन्स का इनकी जो आ, जो थर्मोडायनेमिक प्रॉपर्टीज होती हैं वो सेटिस्फैक्ट्री होती हैं, ठीक है। जो हाइड्रोकार्बन्स हैं इनकी जो थर्मोडायनेमिक प्रॉपर्टी होती है वो सेटिस्फैक्ट्री होती हैं, लेकिन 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 ये हाईली फ्लेमेबल और एक्सप्लोसिव होता है, हाईली फ्लेमेबल और एक्सप्लोसिव होता है, ठीक है। हाईली फ्लेमेबल एंड एक्सप्लोसिव यानी कि बड़ी जल्दी से आग पकड़ सकता है और फट सकता है, ब्लास्ट हो सकता है इसमें। यही एक कमी होती है कि hydrocarbon अब जनरली इस्तेमाल नहीं किया जाता है क्योंकि ये हाईली फ्लेमेबल होता है और हाईली एक्सप्लोसिव होता है, इसीलिए इसका इस्तेमाल अब नहीं किया जाता है। लेकिन आपको ये सारे ही याद करने हैं, ठीक है। पहला है आर पचास, इसका मतलब होता है केमिकल नेम है इसका मीथेन, फॉर्मूला है N H four. Are एक सौ सत्तर ethane C two H six, R दो सौ नब्बे propane C two H eight, R छह सौ butane C four H ten, R छह सौ A isobutane C four H ten, R छह सौ एक isobutane C H C H three whole three.
ब्रैकेट थ्री। सो ये कुछ हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट हाइड्रोकार्बन्स हैं जो आपके एग्जाम में एज इट इज पूछ लेगा, आपको एज इट इज इसको टेबल को बनाना पड़ सकता है, ठीक है। तो ये आपको याद करने करने कैसे याद होंगे, लिख लिख के याद होंगे, रट करके ये आपको कभी याद नहीं होंगे। इसको बार बार लिखना है आपको, क्योंकि कोई भी बैक नहीं लगने देनी है किसी भी बच्चे को अपनी, ठीक है, बैक मत लगने देना बिल्कुल भी अपना। अब कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट रेफ्रिजरेंट्स के बारे में हम पढ़ेंगे। जैसे हमारा पहला refrigerant है आर एक सौ सत्रह। अब आर एक सौ सत्रह अभी हमने पढ़ा था, क्या था, ammonia. ammonia का फॉर्मूला क्या होता है, एन एच थ्री, ठीक है, ammonia आर एक सौ सत्रह। तो इसका केमिकल नेम क्या हुआ इस refrigerant का, इसका केमिकल नेम, नेम हुआ ammonia. इसका फॉर्मूला है एन एच थ्री। सब लोग अपनी कॉपी में लिखेंगे ammonia का फॉर्मूला क्या होता है, एन एच थ्री, ठीक है। अब इसकी प्रॉपर्टीज क्या होती है, प्रॉपर्टीज इसकी बड़ी शानदार है। क्या, पॉइजनस होता है, जहरीला, ठीक है, फ्लेमेबल, आग पकड़ लेता है, इरिटेटिंग होता है, मतलब आंख वगैरह के कांटेक्ट में आ जाए तो इरिटेट करने लगता है, मिर्च लगने लग जाएंगी, मतलब आंखों में दिक्कत होने लग जाती है। डिस्ट्रॉय द फूड इजीली, अपने आपके खाने को बड़ी आसानी से खराब कर सकता है। इसकी थर्मल प्रॉपर्टीज एक्सीलेंट होती हैं, चीप और इजीली अवेलेबल होता है, यानी कि सस्ता होता है और आसानी से मार्केट में आपको मिल जाता है। ammonia हाईली एफिशिएंट होता है। ammonia बहुत इस्तेमाल किया जाता है, सच बता रहा हूं, बहुत ज़्यादा मार्केट में इस्तेमाल किया जाता है। अब इसके जो सिलेंडर का कलर होता है वो ब्लैक कलर का सिलेंडर होता है, ठीक है। तो ammonia अगर आपको कहीं रखा हुआ मिले कि ब्लैक कलर का सिलेंडर रखा है, तो समझ जाइए कि इसमें ammonia भरी हुई है। क्या भरी हुई है, ammonia भरी हुई है, ठीक है। तो और, और, और इसके कुछ और एक्स्ट्रा पॉइंट्स अब मैं लिखवाने वाला हूं, जल्दी से आप लोग मेरे साथ में लिखेंगे। ये oldest, one of the oldest, one of the oldest and commonly use किए जाने वाला क्या है, refrigerant है, वाइडली यूज किए जाने वाला refrigerant है, and most widely used refrigerant, ठीक है। तो सबसे पुराना है और सबसे ज्यादा वाइडली यूज किए जाने वाला refrigerant है। हाईली टॉक्सिक होता है, कैसा होता है, हाईली टॉक्सिक, खतरनाक, हाईली टॉक्सिक होता है। इसकी जो गैस होती है उसका जो कलर होता है वो कलरलेस होती है। कैसी होती है, कलरलेस होती है, कलरलेस गैस होती है। इसमें से कोई भी कलर का गैस नहीं निकलता है। इसको स्टोर किस में करते हैं, इसको स्टोर करते हैं हम स्टील में, कॉपर वगैरह में हम ammonia को स्टोर नहीं करते हैं, ये रिएक्ट कर लेता है किसके साथ, ammonia कॉपर के साथ रिएक्ट कर लेता है और दिक्कत हो जाती है। इसका बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है, इसका बॉइलिंग पॉइंट होता है माइनस छत्तीस डिग्री सेल्सियस। बॉइलिंग पॉइंट कितना है, माइनस छत्तीस डिग्री सेल्सियस। तो आप सोच सकते हो माइनस सॉरी तैंतीस डिग्री सेल्सियस, ठीक है, माइनस तैंतीस डिग्री सेल्सियस पर यह बॉईल हो जाता है, माइनस तैंतीस डिग्री सेल्सियस पे बॉईल हो जाता है ये, ठीक है ना, ठीक है। ammonia को अगर डिटेक्ट करना है, सपोज ammonia में लीकेज है या कुछ भी दिक्कत है, तो सल्फर कैंडल करके एक चीज आती है, सल्फर कैंडल, ठीक है, सल्फर कैंडल को जलाया जाता है, सल्फर कैंडल को जलाया जाता है तो उसमें से सल्फर कैंडल से क्या निकलते हैं, डेंस वाइट स्मोक निकलता है, वाइट धुआं निकलता है। समझ जाते हैं कि भैया यहाँ पे जो है वो ammonia जो है वो लीक हो रही है। और इसका सिलेंडर कैसा होता है, काले कलर के सिलेंडर में क्या करते हैं हम, ammonia को स्टोर करते हैं। अब हम आगे देखेंगे दूसरा इसका एप्लीकेशंस। तो इसका इस्तेमाल कहाँ किया जाता है, रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेशन सिस्टम में इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। Refrigerant एब्जॉर्प्शन सिस्टम में इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसका इस्तेमाल आइस प्लांट में किया जाता है, है ना, बर्फ खाने जो होते हैं, पैके, पैकेजिंग प्लांट में किया जाता है, कोल्ड स्टोरेज वगैरह में इसका इस्तेमाल किया जाता है। मतलब ये इस तरह का refrigerant है ये कि बहुत आ, काफ़ी ठंडा उस सिस्टम को कर सकता है ये ammonia, ठीक है। डिसएडवांटेज क्या है इसका, डिसएडवांटेज ये हाई एफिशिएंसी सेपरेटर रिक्वायर्ड होता है सेपरेशन के लिए। दूसरा प्रॉब्लम है कि ऑयल कार्बोनेशन इसमें जनरेट हो जाता है, ठीक है। प्रॉब्लम है कि ऑयल कार्बोनाइजेशन इसमें जनरेट हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा R twenty two. R twenty two अब हम जल्दी से देखेंगे और हम आगे बढ़ेंगे। तो अब जब हम बात कर रहे हैं आर ट्वेंटी टू की, तो आर ट्वेंटी टू को स्टोर करने के लिए बहुत ही कम वॉल्यूम चाहिए होता है, ठीक है। आर ट्वेंटी टू बहुत कम वॉल्यूम में स्टोर हो जाता है, ठीक है, तो लेस वॉल्यूम की जरूरत होती है। और इसका बॉइलिंग पॉइंट होता है माइनस इकतालीस डिग्री सेल्सियस, ठीक है। देख पा रहे हो ये बॉइलिंग पॉइंट कितना है इसका, बॉइलिंग पॉइंट है माइनस फोर्टी वन डिग्री सेल्सियस। तो माइनस इकतालीस डिग्री सेल्सियस पे क्या हो जाता है, बॉईल हो जाता है। और अगर इसमें लीक हो जाए, ठीक है, आर ट्वेंटी टू, आर ट्वेंटी टू को क्या बोलते हैं हम, फ्रियॉन ट्वेंटी टू, ठीक है, इसका केमिकल नेम क्या है, फ्रियॉन ट्वेंटी टू। अगर ये लीक हो जाए तो आप इसको कैसे पता करेंगे, सोप का सॉल्यूशन बनाते हैं, यानी कि झाग वाला एक सॉल्यूशन बनाते हैं, ठीक है, और झाग से पाइप के ऊपर झाग जो है वो डालेंगे, ठीक है, तो जहां पे भी लीकेज होगा क्या होगा, बुलबुले छूटने लग जाएंगे झाग के, हम समझ जाएंगे कि यहीं पर लीकेज है, आर ट्वेंटी टू यहीं से लीक कर रहा है, हम वहां पर उसको ठीक कर देंगे, ठीक है। तो आर ट्वेंटी टू का क्यों हमारा केमिकल नेम है वो क्या है, मोनोक्लोरो डाइक्लोरोमीथेन, फॉर्मूला होता है C H C L F two, artificial refrigerant है ये एक प्रकार का, ठीक है।
इसकी प्रॉपर्टीज ये होती हैं कि ये कंप्रेसर डिस्प्लेसमेंट इसका काफ़ी लो है, काफ़ी कम वॉल्यूम में आ जाता है। और ये लेटेंट हीट की वैल्यू कितनी देता है हमें, माइनस पंद्रह डिग्री सेल्सियस देता है। कितनी? माइनस पंद्रह डिग्री सेल्सियस पर ये हमें दो सौ अट्ठारह पॉइंट एक किलो जूल पर केजी की लेटेंट हीट की वैल्यू देता है। ठीक है, पॉइजनस है किसकी तरह, लाइक CO2 की तरह। ठीक है, नॉट यूज्ड विद वाटर, क्योंकि ये सॉल्यूबल हो जाती है पानी के साथ, तो पानी के साथ इसको मिक्स नहीं करते हैं। ठीक है, सिलेंडर कलर होता है इसका हरा। देखो हर गैस का एक पर्टिकुलर कलर होता है। ठीक है, हरे कलर का अगर सिलेंडर रखा हुआ है आप समझ जाओ उसमें फ्रीऑन 22 रखा हुआ है। काले कलर का सिलेंडर रखा है आप समझ जाइए उसमें ammonia रखा हुआ है। ठीक है, और आपका ऑर्चिड कलर का सिलेंडर अगर रखा हुआ है आप समझ जाइए कि उसमें एक एफ आर फाइव जीरो टू करके एक refrigerant आता है, अभी आगे पढ़ेंगे, वो उसमें रखा हुआ है। तो इस तरह से अलग अलग रंग के सिलेंडर हमारे आते हैं। जिस रंग का सिलेंडर रखा हुआ है हम समझ जाते हैं कि ये इसमें रखी हुई है। देखो इसका इस्तेमाल कहाँ किया जा रहा है, इसका इस्तेमाल लो टेम्परेचर सिस्टम्स में किया जाता है, सोप इंडस्ट्रीज में इसका इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, और इसको डिटेक्ट कैसे करते हैं, कुछ हमारी हेलाइट टॉर्च आती है और इलेक्ट्रॉनिक डिटेक्टर की हेल्प से हम इसके जो फॉल्ट्स हैं उसको पता कर लेते हैं। लॉस क्या है इसमें, लॉस ये है कि discharge of refrigerant is possible only at high temperature. तो क्या होगा, जो हमारा F sorry R twenty two है इसमें डिस्चार्ज पॉसिबल होता है, लेकिन कब, जब जब इसका टेम्परेचर बढ़ जाए। अगर टेम्परेचर बढ़ेगा तो इसमें डिस्चार्ज होने के चांसेस रहते हैं। इसीलिए लगातार क्या करते हैं, इसमें वाटर कूलिंग प्रोवाइड कराई जाती है ताकि इसमें डिस्चार्ज ना हो। ठीक है, डिस्चार्ज ना हो। उसके बाद आता है आ R seven four four. R seven four four बड़ी जानी पहचानी चीज है, बस इसका कोड अब आपको पता चल रहा है। सुनते आप इसे बचपन से आ रहे हैं, इसको बोलते हैं कार्बन डाइऑक्साइड और इसका फॉर्मूला होता है सी ओ टू। ये हम सब बचपन से जानते हैं। ठीक है, सी ओ टू, यहाँ पे टू लगाना रह गया है, टू लगा लेना सब लोग। ठीक है, ये करल का जो इसकी प्रॉपर्टीज होती है, ये कलरलेस और ऑर्डरलेस गैस होती है, इसका कोई रंग नहीं होता। ठीक है, हवा से भारी होती है, हवा से भारी होती है, non toxic, non irritating, non flammable होती है, यानी कि ये ना तो टॉक्सिक होगी, ना इरिटेट करेगी, ना ही फ्लेमेबल होगी। यानी कि क्या पता चला कि देखो नो कार्बन डाइऑक्साइड का इस्तेमाल हम एक्सटिंग्विशंस वगैरह में भी क्या करते हैं आग को बुझाने के लिए, तो कार्बन डाइऑक्साइड में कभी भी आग नहीं लगती है। ठीक है, the boiling temperature is extremely low. इसका बॉइलिंग टेम्परेचर कितना होता है, माइनस तिहत्तर पॉइंट सिक्स डिग्री सेल्सियस से लेके माइनस पंद्रह डिग्री सेल्सियस तक इसका बॉइलिंग टेम्परेचर होता है। ठीक है, अब इसका ऑपरेटिंग प्रेशर क्या है, काफी कम प्रेशर पर हमारी कार्बन डाइऑक्साइड ऑपरेट हो जाती है, ठीक है। It does not easily mix with oil, पान इसके तेल के साथ आसानी से आप मिक्स नहीं कर सकते। इसका इस्तेमाल कहाँ किया जाता है, एयर कंडीशनर्स में इसका इस्तेमाल किया जाता है। कौन सी एयर कंडीशनर्स? जो थिएटर्स में लगे होते हैं, होटल्स में लगे होते हैं, आपके हॉस्पिटल्स में लगे होते हैं, उन जगह पे कहाँ कौन से refrigerant इस्तेमाल किए जा रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड refrigerant इस्तेमाल किए जा रहे हैं। आर सात सौ चवालीस refrigerant इस्तेमाल किए जा रहे हैं, ठीक है। तो होटल्स वगैरह में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। ड्यू टू, अब इसके लॉस क्या है, इसकी खामियां क्या है, due to high operating temperature heavy pipe, तो इसका हाई ऑपरेटिंग टेम्परेचर है, इस वजह से क्या है कि हैवी पाइप चाहिए हमें, स्ट्रॉन्ग एवोपरेटर चाहिए, कंडेंस्ड और स्ट्रॉन्ग कंडेंसर चाहिए, ठीक है। तभी हम क्या करते हैं, हम आर सात सौ चवालीस को यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड वाले refrigerant को इस्तेमाल कर पाते हैं, ठीक है। रिक्वायर्ड होता है हाई प्रेशर। अब देखो आर ग्यारह की बात करते हैं, तो आर ग्यारह क्या है, आर ग्यारह को हम बोलते हैं फ्रियॉन इलेवन। क्या बोलते हैं, फ्रियॉन इलेवन। इसका केमिकल नेम क्या होता है, ट्राइक्लोरो मोनोफ्लोरोमीथेन, ठीक है, ट्राइक्लोरो मोनोफ्लोरोमीथेन। काफी टिपिकल से हैं, एकदम से याद नहीं हो पाएंगे, लेकिन कोशिश करना क्योंकि एग्जाम तो देने हैं ना बच्चों, तो आपको याद तो करने पड़ेंगे। इसका केमिकल फॉर्मूला होता है C C L three F, C C L three F. Back नहीं लगने देना इस, इस सब्जेक्ट में, बैक बहुत लगती है इसमें, याद कर लेना, ये सब बता रहा हूं मैं, ठीक है। अब इसकी मेन प्रॉपर्टीज क्या होती है, ये भी फ्लेमेबल नहीं होती, टॉक्सिक नहीं होती, ना जहरीली होती है ना ही फ्लेमेबल होती है, आग भी इसमें नहीं लगती है, ठीक है। ये जो आपकी नेचुरल रबर है उसके साथ भी मिक्स हो जाती है, ठीक है। लो प्रेशर refrigerant है काफी। Centrifugal compressor is used for this refrigerant. तो इस तरह के refrigerant के लिए जो आपका आर इलेवन refrigerant है, इसके लिए कौन से कंप्रेसर इस्तेमाल किए जाते हैं, सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर्स इसके लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। नेक्स्ट इसके यूजेस आते हैं। अब देखो इसका इस्तेमाल कहां किया जा रहा है, यूजफुल है किसके लिए, पचास टन कैपेसिटी के लिए। पचास टन सोच सकते हो, मतलब आपके घर में जो आपका एसी लगता है वो एक से डेढ़ टन के लगते हैं। बहुत ही बड़ा हॉल है तो दो टन का एसी लगा दिया, ठीक है। यहां पे बात हो रही है पचास टन की, ठीक है। अब टन जिसे नहीं समझ में आ रहा है वो पुराने लेक्चर देख लो, लेकिन पचास टन कैपेसिटी में इसका इस्तेमाल किया जाता है। स्मॉल बिल्डिंग्स और फैक्ट्रीज में इस तरह के refrigerant इस्तेमाल किए जाते हैं। तो इसका ये यहाँ पे फिनिश होता है। नेक्स्ट आता है आपका आर ट्वेल्व। अब देखो आर ट्वेल्व क्या है, आर ट्वेल्व होता है हमारा डाइक्लोरो डाइफ्लोरोमीथेन, ठीक है, फ्रियॉन ट्वेल्व इसको बोलते हैं। इसका केमिकल फॉर्मूला होता है C C L two F two, ठीक है, क्या होता है C C L two F two. ये हमारा आर ट्वेल्व हुआ। इसकी कुछ प्रॉपर्टीज है, प्रॉपर्टीज इनकी लगभग कुछ की सेम है, जैसे नॉन फ्लेमेबल है, नॉन टॉक्सिक है, है ना, और आपका नॉन एक्सप्लोसिव है। इसकी लेटेंट हीट क्या है, ये माइनस पंद्रह डिग्री सेल्सियस पर लेटेंट हीट की वैल्यू देता है, एक सौ इकसठ किलो जूल पर केजी, ठीक है। ये सब याद कर लेना है आपको, अच्छे से याद करना। अब बात करेंगे आर पाँच सौ दो की, जो मैंने अभी बताया था आपको। तो आर पाँच सौ दो क्या है, ये हमारा न्यू ईयर Refrigerant है, अभी हाल ही में आया। तो अगर ये एग्जाम में पूछ ले कि न्यू ईयर Refrigerant कौन सा है, तो आप बताएंगे कौन सा है आपका आर पाँच सौ दो। आर पाँच सौ दो ये क्या एक तरह का aziotroph Refrigerant है। और aziotroph Refrigerant कौन से होते हैं, जो मिक्सचर से बनते हैं, दो दो मटेरियल के मिक्सचर से बनते हैं, वो क्या है, aziotroph Refrigerant हैं। तो ये क्या है, मिक्सचर है किसका, आर बाईस का और आर पंद्रह का, जिसमें से आर बाईस पाया जाता है इसमें 48.8% और आर पंद्रह पाया जाता है 51.2%, ठीक है। यानी कि 48.8% इसमें आर बाईस है और 51.2% इसमें आर पंद्रह है। तब हमारा एक मटेरियल बनके तैयार होता है जिसको हम बोलते हैं आर पाँच सौ दो। क्या बोलते हैं, आर पाँच सौ दो, ठीक है। इसका फॉर्मूला क्या होता है, C C L F two C F three, ठीक है। कलर कैसा होगा इस सिलेंडर का, इसके सिलेंडर का कलर होगा ऑर्चिड। अब सो आप सोचेंगे ऑर्चिड कलर कैसा होता है, पर्पल यानी कि बैंगनी। तो बैंगनी कलर जैसा कोई एक शेड रहता है, उस कलर का जो इसका सिलेंडर होता है, ठीक है। तो अगर ऑर्चिड कलर का कहीं सिलेंडर रखा है तो आप समझ जाइए कि वो सिलेंडर किसका है, वो सिलेंडर है आर पाँच सौ दो का। ये एक तरह का क्या है, aziotroph है। अब जल्दी से हम इनकी कुछ प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे। पहले मुझे कुछ प्रॉपर्टीज लिखवानी है कि एक अच्छे Refrigerant की कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज होती हैं। तो एक अच्छे Refrigerant की जो प्रॉपर्टीज होती हैं कि उसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो लो बॉइलिंग पॉइंट होना चाहिए। क्या होना चाहिए, लो बॉइलिंग पॉइंट होना चाहिए उसका, ठीक है। दूसरी क्या होती है, इसको हिंदी में भी लिख सकते हो, जो मैं बोल रहा हूं उसको हिंदी में लिखो, जो मैं बोलता हूं उसको हिंदी में तुरंत लिखा करो साथ साथ, ठीक है। दूसरा इसमें क्या होता है कि freezing point should be lower than, freezing point अभी समझाता हूं उसको, should be should be lower than any temperature to be maintained, to be maintained, okay. तो इसका जो फ्रीजिंग पॉइंट है, वो जो एक अच्छा Refrigerant है उसका फ्रीजिंग पॉइंट कम होना चाहिए किससे, जो टेम्परेचर पर उसको मेंटेन किया गया है उससे, ठीक है। इजी टू लिक्विड लिक्विफाई, ठीक है, इजी टू लिक्विफाई, ये भी एक प्रॉपर्टी है कि वो आसानी से लिक्विफाई हो जाए, आसानी से जमा ना रह जाए, ठीक है, आसानी से लिक्विफाई हो जाए, ये भी एक अच्छे Refrigerant की पहचान होती है, ठीक है। उसकी जो लेटेंट हीट है उसकी वैल्यू हमेशा हाई होनी चाहिए, high latent heat value, high latent heat value, ठीक है। नॉन टॉक्सिक होना चाहिए, नॉन फ्लेमेबल होना चाहिए, यानी कि आग ना पकड़े, नॉन एक्सप्लोसिव होना चाहिए। तो ये तो कुछ ऐसी चीजें हैं जो आपको पढ़ेंगे आप एक बार आपको याद हो जाएगी कि ये हमारे अच्छे, एक अच्छे Refrigerant की पहचान है। इजीली उसका इजी लीकेज डिटेक्ट, यानी कि अगर लीकेज हो रहा है तो हम उसको आसानी से डिटेक्ट कर लें। ऐसा ना हो कि लीकेज हो रहा है, हमें यही नहीं पता चल रहा लीकेज हो कहाँ रहा है, हम परेशान हैं, कैसे ढूंढें, नहीं मिल रहा है, ठीक है। अगर सपोज कोई ऐसा Refrigerant है जिसको खाने वगैरह के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, तो वो ऐसा Refrigerant होना चाहिए, उसकी क्या प्रॉपर्टी होनी चाहिए कि वो खाने का रंग खराब ना करे, खाने का टेस्ट खराब ना करे, खाने की न्यूट्रियस वैल्यू कम ना करे, ठीक है। तो वही एक अच्छा Refrigerant माना जाता है। ऐसा ना हो खाने को जहरीला बना दिया, आपने ठंडा करने के लिए रखा खाना और आप ही ठंडे हो गए, ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो एक अच्छा Refrigerant क्या होता है जिसमें ये सारे जो है पॉइंट्स होते हैं, इसको नोट कर लीजिए, ये सारी प्रॉपर्टीज हैं एक अच्छे Refrigerant की। कुछ मैंने यहां पर भी लिखी हुई है, non flammable, non toxic, non corrosive होना चाहिए, ठीक है, लिक्विड फॉर्म में होना चाहिए, वर्क करे बिटवीन टेम्परेचर कितनी रेंज के बीच में, माइनस अट्ठारह डिग्री सेल्सियस से माइनस इक्यावन डिग्री सेल्सियस। माइनस की बात चल रही है भाई साहब, ये प्लस की बात नहीं चल रही, जीरो डिग्री पर बर्फ, बर्फ जम जाती है, ठीक है। ये बात चल रही है माइनस अट्ठारह से लेके माइनस इक्यावन डिग्री सेल्सियस से। हम लोग जीरो डिग्री नहीं झेल पाते, सोचो मतलब जीरो डिग्री अगर टेम्परेचर होगा दिसंबर में, जीरो डिग्री होता भी नहीं है हमारी साइड तो, मतलब तीन चार पाँच, तीन चार पाँच तक जाता है, उसमें तीन जैकेट पहनते हैं लोग, तीन डिग्री पे तीन जैकेट, दो डिग्री पे जैकेट बढ़ती है, पांच जैकेट, ठीक है। तो ये देखो माइनस अट्ठारह माइनस इक्यावन डिग्री की बात हो रही है, ठीक है। कंप्रेशन डिस्प्लेसमेंट इसका कम होना चाहिए। सो स्मॉल साइज और लो लो कॉस्ट कंप्रेसर की हमें जरूरत पड़ेगी अगर उसका जो कंप्रेशन डिस्प्लेसमेंट होगा अगर वो कम होगा, और ऑपरेटिंग कॉस्ट भी इसकी कम होनी चाहिए, ठीक है। तो ये आपका जो है 502 जो है वो आपका इसकी ये प्रॉपर्टीज थी, ठीक है। अब इसके यूजेस कहाँ हैं, इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये तो मैंने जो यहाँ पे ये पॉइंट्स लिखवाए हैं ना, ये जनरल पॉइंट्स हैं। जनरल पॉइंट्स मतलब हर तरह का जो Refrigerant है वो अच्छे Refrigerant होने की पहचान है। तो ये इसका तो स्क्रीनशॉट ले लेना एक, ठीक है। अब ये सिर्फ बात चल रही है किसकी, 502 की। अब ये देखो इसका इस्तेमाल फ्रोजन फूड लॉकर में किया जाता है, क्रीम इंडस्ट्री में इसका इस्तेमाल किया जाता है। लॉस क्या है इसका, कंप्रेशन रेशियो कम है, लो डिस्चार्ज टेम्परेचर है, लो फ्रीजिंग टेम्परेचर इसका होता है। ये इसके कुछ लॉसेस हैं। तो ये कुछ जनरल प्रॉपर्टीज हैं जिनकी मैं बात कर रहा था अभी। ये हैं वो प्रॉपर्टीज। लो बॉइलिंग पॉइंट होना चाहिए, हाई क्रिटिकल टेम्परेचर होना चाहिए, लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन भी हाई होना चाहिए, लो स्पेसिफिक हीट होनी चाहिए, नॉन फ्लेमेबल हो, नॉन एक्सप्लोसिव हो, नॉन टॉक्सिक हो, लो कॉस्ट हो। तो ये सारी क्या है, ये जनरल प्रॉपर्टीज हैं, एक अच्छे refrigerant की पहचान है ये, ठीक है। इसका जो आपको नोट्स हैं वो mpoly के टेलीग्राम चैनल पर अपलोड, अ, डाउन अपलोड कर दूंगा मैं, वहां से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। Instagram पर हमें फॉलो कर सकते हैं, वहां से कुछ बातचीत कर लिया करेंगे, ठीक है। सो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लेक्चर को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ। सी यू, बाय बाय।